इस समय हमारे बीच मौजूद है प्रकाश चंद जी, जो कि इस प्रतियोगिता में एक प्रतिभागी के रूप में अपना प्रदर्शन दे रहे थे। तो आइए इनसे बातचीत करते हैं कि कैसे ये प्रतियोगिता रही इनके लिए और किस तरह से इन्होंने Paragliding की शुरुआत की। सर, स्वागत है आपका BPA में। सर, आपसे जानना चाहेंगे इस प्रतियोगिता के लिए किस तरह की आपकी तैयारी रही और किस तरह का आपका प्रदर्शन इसमें हमें देखने को मिला?
तैयारियाँ मैम हमने स्टार्टिंग में की थी, कॉम्प होने से मतलब दस दिन पहले हमने प्रैक्टिस की, बीच में थोड़ा वेदर ख़राब था तो बीच में थोड़ा रुके थे।
जी।
तैयारियाँ तो सही थी, जो लड़के अभी अच्छे रेस किए वो भी साथ में ही थे। हम लोग ने थोड़ा सा टीम वर्क किया था उस टाइम में कि कॉम्प है तो उसमें कुछ करेंगे अच्छा, तो उसी में ही लगे थे।
जी।
आठ दस टास्क हमने पहले किया हुआ था, प्रैक्टिस प्रैक्टिस अच्छी थी, वेदर भी उस टाइम अच्छा था, तो अच्छी प्रैक्टिस थी और इसका रिज़ल्ट भी अच्छा आया हुआ है, पॉजिटिव रिजल्ट है। हमारे जो लड़के थे प्रैक्टिस में वो काफ़ी अच्छे चले हुए हैं, इंडियन रैंक में फर्स्ट सेकंड थर्ड पे हैं और इंटरनेशनल में भी टॉप टेन में आ गए हैं।
जी। सर, आप इस प्रतियोगिता से जुड़े हैं तो आपकी इस खेल से किस तरह से आपकी रुचि बनी और कब से आपने इसकी शुरुआत की?
मैम इधर पे जब स्टार्ट हुआ Paragliding तो उस टाइम मतलब फर्स्ट बैच जब इधर पे लोकल को ट्रेनिंग का मिला तो वो 90 98 में सीखे जो लोकल थे, उससे पहले भी करते थे बट इधर बीड़ के लिए खास कुछ थे जो कर रहे थे।
जी।
तो जो इंस्ट्रक्टर थे वो हमारे घर पे ही स्टे करते थे, तो उनके साथ साथ में बस ऐसे ही ग्लाइडर लेआउट करना, पैकिंग पैकिंग करना, तो वो उस टाइम से चला हुआ था। तो फिर मन में ये आ गया कि अब करना चाहिए Paragliding. और ग्राउंड हैंडलिंग उस टाइम से किया था हमने काफ़ी, उनके साथ साथ में प्रैक्टिस किया, जो प्रैक्टिस करते हैं ग्राउंड हैंडलिंग हो गया, कंट्रोल्स वगैरह सीखे थे। बट स्टार्ट थोड़ा लेट किया क्योंकि उस टाइम में टेक्निकली ये था कि हमारा बॉडी वेट नहीं था अकॉर्डिंग टू जो ग्लाइडर रहता है उसके।
जी।
तो 2010 में फिर ब्रूस मिल्स ने थोड़ा सपोर्ट किया, तो उन्होंने एक छोटा विंग लेके दिया, उसमें फिर हमने स्टार्ट किया था Paragliding.
सर, आपने जिक्र किया ब्रूस मिल्स का, इनका नाम हम अक्सर सुनने को हमें मिलता है जब भी हम Bir Billing की बात करते हैं, तो थोड़ा इनके बारे में बताएं।
जी। ब्रूस मिल्स ही है जो मतलब क्या एक गॉडफादर बोल सकते हैं Paragliding का India में, जो उन्होंने ये साइट डिस्कवर की Paragliding के लिए।
जी।
उससे पहले Hang-gliding यहाँ पे होती थी, बट उन्होंने एटीज़ की इसमें उन्होंने स्टार्ट किया यहाँ पे Paragliding, तो तभी उनको इस, इस पे जाना जाता है कि ब्रूस मिल्स कौन थे। तो वो पायनियर थे यहाँ के। अभी उनकी उनकी डेथ होगी 2011 में और काफ़ी टाइम इधर पे रहे वो।
जी।
सर, इस प्रतियोगिता में हम देख रहे थे कि बहुत सारे देशी विदेशी पायलट्स भी आए थे, तो आ, किस तरह का अनुभव आपका रहा इन सभी के साथ कंपटीशन में बने रहने के लिए, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
मैम, अनुभव अच्छा था क्योंकि Paragliding एक ऐसी एडवेंचर एक्टिविटी है जिसमें आपको हर टाइम हर दिन कुछ नया सीखने को मिलता है और कंपटीशन एक ऐसी चीज़ है जिसमें मतलब वर्ल्ड वर्ल्ड लेवल के पायलट्स रहते हैं, हर कंट्री से कोई ना कोई रिप्रेजेंट करता ही है अपनी कंट्री को, तो बेस्ट से बेस्ट पायलट्स आते हैं कंपटीशन में। तो हम लकी हैं कि हम Bir Billing में पैदा हुए हैं, यहाँ पे मतलब है और यहाँ पे सब लोग आना पसंद करते हैं, तो काफ़ी अच्छे अच्छे पायलट्स इधर पे आते हैं, तो उनके साथ में फ्लाइंग करना एक अलग ही एक्सपीरियंस रहा।
और इस प्रतियोगिता में आपका जो अनुभव है और आपका जो प्रदर्शन है वो किस तरह का रहा?
अ, बहुत अच्छा था मैम, सारे टास्क मैंने पूरे किए, गोल किया सब में, एक भी टास्क में हमने कहीं आउट उस पर लैंडिंग नहीं किया। बस यही था कि हमारा मेरा मेरा तो मेन ये था कि नया ग्लाइडर लिया था, फर्स्ट टाइम मैंने उस पर फ्लाइंग किया, जो कंपटीशन क्लासेस ग्लाइडर है उस पर, तो इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया बट सेव किया, अ, पूरे टास्क किए, वो सबसे मेरे लिए हैप्पीएस्ट पॉइंट है वहाँ पे।
जी, अ, कहीं ना कहीं आप BPA से भी जुड़े हैं, तो किस तरह के कार्य आप इसके साथ मिलकर कर रहे हैं?
जी। मैम, एक्चुअली स्टार्टिंग में जब हमने प्लान किया कि प्री वर्ल्ड कप करवाना है, तो उस टाइम में ऐसा था कि मैं ज़्यादा उस पर वर्किंग कमेटी में नहीं रहा क्योंकि मुझे पार्टिसिपेंट भी रहना था इस पर, तो अ, दोनों उसमें बर्डन ज़्यादा नहीं था लेना चाहता था मैं, तो इसीलिए मैंने अ, बीच उस तक उनके साथ में काम किया, मैनेजमेंट का काम किया, फिर बाद में मैं क्विट हो गया टीम से क्योंकि मुझे प्रैक्टिस भी करना था।
जी।
तो अ, ऐसा है कि जो हमारी टीम थी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया था यहाँ पे, सबने अपना अपना जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी, सबने मिलके काफ़ी अच्छा उसमें काम किया हुआ है और इसी से ही जो हमारा पूरा इवेंट सक्सेस रहा।
जी, अ, ये इवेंट तो सक्सेसफुल रहा, तो अ, आने वाले समय में आप क्या सोचते हैं कि क्या वर्ल्ड कप भी यहाँ पर होने वाला है?
जी। जी मैम, अभी जो हमारे प्रेसिडेंट साहब हैं, डायरेक्टर जी हैं और जो हमारे मीट डायरेक्टर हैं, उनके साथ हमने यही डिस्कस की थी कि ये प्री वर्ल्ड कप है, उसके बाद में शायद नेक्स्ट ईयर या उसे two thousand fifteen twenty twenty five में हम लोग जो है बिड करेंगे वर्ल्ड कप के लिए, तो फिर वर्ल्ड कप करवाएंगे जी।
जी, हमसे बातचीत करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
Thank you जी।